नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Xiaomi Redmi 13 5G vs Moto G45 5G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Redmi 13 में 6.64 इंच जबकि G45 में 6.41 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Redmi 13 से कम है। विड्थ की बात करें तो Redmi 13 में 3 इंच जबकि G45 में 2.94 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Redmi 13 से कम है। बात करें थिकनेस की तो Redmi 13 में 0.33 इंच जबकि G45 में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Redmi 13 में 205 ग्राम्स जबकि G45 में 183 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi 13 में 6.79 इंचेस जबकि G45 में 6.5 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Redmi 13 में 1080x 2460px FHD+ और G45 में 720x 1600px HD+ मिलता है। Screen to body ratio Redmi 13 में 85.26% जबकि G45 में 84% मिलता है। बात करें PPI density की तो Redmi 13 में 396 पिक्सेल प्रति इंच जबकि G45 में 270 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Redmi 13 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और G45 की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Redmi 13 में 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और G45 की बात करें तो उसमें 13 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले बात करें CPU की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 4 नैनोमीटर है। GPU की बात करें तो Redmi 13 में Adreno 613 जबकि G45 में Adreno 619 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Redmi 13 में Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 और G45 में Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 मिलता है। बात करें रैम की तो Redmi 13 में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB की रैम मिलती है, जबकि G45 में एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही 128 GB storage मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी Redmi 13 में 5030 mAh जबकि G45 में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Redmi 13 में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जिसमें कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 13,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,499 रुपीस में मिलता है। और बात करें G45 की तो उसमें एक ही वेरिएंट मिलता है जो कि 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 9,999 रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi 13 5G में 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें Moto G45 5G की तो उसमें 5 फ़ायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Redmi 13 आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Moto G04 4G है, तीसरा Realme 12 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M14 4G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।